Hello students, welcome to IGNOU buddy. तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ इग्नू के रिजल्ट के बारे में। तो बहुत सारे स्टूडेंट इग्नू में उनकी ये शिकायत होती है कि इग्नू में जो रिजल्ट है वो बहुत लेट से अपडेट होता है और जो दिसंबर 2023 का जो रिजल्ट है वो भी काफ़ी लेट हो रहा है और उसका लास्ट अपडेट 3 जनवरी को आया था और एक हफ्ते से ज़्यादा हो गया है, लेकिन अभी तक इग्नू की तरफ से कोई भी नया अपडेट नहीं आया है। ऑलमोस्ट 10 दिन हो चुके हैं रिजल्ट को ना आए हुए। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं आपको कि केवल तीन दिनों में इग्नू का रिजल्ट अपडेट हो सकता है और उसका मैं आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा एक स्टूडेंट के रिजल्ट के साथ। तो जहां पर कई सारे स्टूडेंट बोलते हैं कि इग्नू का रिजल्ट अपडेट होने में ढाई से तीन महीना लग जाता है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे स्टूडेंट का रिजल्ट केवल तीन दिन में अपडेट हुआ है। तो सबसे पहले तो मैं उस स्टूडेंट का रिजल्ट आपको दिखा देता हूं। तो देखिए, ये उस स्टूडेंट का रिजल्ट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये एमकॉम का रिजल्ट है और इस रिजल्ट में आप डेट देखिए, यहाँ पर 20/9/2022 को इस स्टूडेंट के तीन रिजल्ट अपडेट हुए हैं। तो पहला रिजल्ट आप देख रहे होगे पहली दो लाइन में, ये डेट देख सकते हो आप, और जो लास्ट वाला है वो भी 20/9/2022 को ही अपडेट हुआ है। यानी कि तीन रिजल्ट अपडेट हुए हैं 20 तारीख को, फिर उसके बाद से नेक्स्ट 12 तारीख को एक और रिजल्ट अपडेट हुआ था, फिर उसके बाद से 20/10/2022 को दो रिजल्ट अपडेट हुए। तो इस, इस तरह से केवल तीन दिन के अंदर इस स्टूडेंट के छह सब्जेक्ट का रिजल्ट अपडेट हो गया। तो ऐसा नहीं है कि जो रिजल्ट होता है वो एक बार में एक ही अपडेट आएगा आपका। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि इग्नू में चार-चार सब्जेक्ट का रिजल्ट आपका एक ही दिन में आ जाता है। जैसा कि इस रिजल्ट में आप देख सकते हो कि एक ही दिन में तीन सब्जेक्ट का रिजल्ट आया, फिर उसके बाद से फिर एक सब्जेक्ट का रिजल्ट आया, फिर उसके बाद दो सब्जेक्ट का रिजल्ट एक साथ अपडेट हो गया। यानी कि केवल तीन अपडेट में ही इसका पूरा रिजल्ट अपडेट कर दिया गया इग्नू की तरफ से। और अगर मैं बात करूं कि टोटल कितना टाइम लगा इसका रिजल्ट अपडेट होने में, तो आप देख सकते हो कि 12/9/2022 को इसका पहला रिजल्ट अपडेट आया था और लास्ट अपडेट 20/10/2022 को इसका आया था। तो ऐसा मान सकते हैं कि इसको अपडेट होने में एक महीने से थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगा है, लेकिन एक महीने में पूरा रिजल्ट इनका अपडेट हो गया है। तो इस तरह का भी आपको इग्नू में मिल सकता है कि आपका रिजल्ट काफ़ी जल्दी अपडेट हो जाए या फिर केवल दो तीन अपडेट में ही आपका पूरा रिजल्ट अपडेट हो सकता है। ऐसा भी कई स्टूडेंट्स के साथ हुआ है और जैसा कि आप इनके साथ भी देख सकते हो, इस अपडेट में भी केवल तीन अपडेट में पूरा रिजल्ट अपडेट हो गया है।
तो ये डिपेंड करता है आपके इवेलुएशन सेंटर पर कि आपका जो इवेलुएशन सेंटर है वो कितनी फास्ट कॉपी चेक करता है। तो आई होप आपको पता चल गया होगा कि इग्नू का जो रिजल्ट है वो किस तरह से अपडेट होता है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और इग्नू से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए IGNOU buddy चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thank you for watching this video. Thank you so much.